दूजी स्टुदेंट्स, we are going to discuss about IUPAC naming of ethers. So, ethers are the organic compounds in which two alkyl और one alkyl, one aryl और two aryl groups are attached to one oxygen atom. जदो एक oxygen atom दे उपपर दो alkyl groups लग गे होन, या दो aryl groups लग गे होन, या एक alkyl, एक aryl group लग गया होएं, ता एह हो जे organic compounds नूँ असी ethers बोल देया. ठीक है, here R is alkyl group, these two alkyl groups can be same or different, these two aryl groups may or may not be same, they can be same or different. तो A, तुसी इन्हों इद्दा लेक सकते हो, dash पाके, R and R dash may or may not be same, AR and AR dash may or may not be same, तो A ethers दी general energy structure, के एक कैह होजे लग देया. अजी बेटा, तो अगर आपा होनको, इना दे naming, IOPSC naming दी गाल करिये, ता इना दा जेड़ा general name हा, it is alkoxy alkane, alkoxy alkane. तो बेटा, alkoxy, alkane दा मतलब की, alkoxy is the name of OR group, and alkane will be the name of R group. असी इथर दे एक molecule नूँ दो हिस्स्याज तोड़ दांगे, एक alkyl नूँ असी O दे दांगे, ते दुझे alkyl नूँ असी कल्दा रखांगे. खीक है, जेनू O देती, ओदा नाम बनजू alkoxy, जेनू O नहीं देती, ओदा नाम बनूगा alkyne. तो O केनू देनिया, alkoxy केनू नणा, जेड़ा R group smaller होएगा. उनू O देनिया, ते जेड़ा R group bigger होएगा, उनू कल्लेनू रखना. O is given to the smaller alkyl group and its name becomes alkoxy. The remaining alkyl group is named as alkane. और जेड़ा remaining R group है, जेड़ा वड़े वाला है, फिर उनू तुसी parent मनना, जेड़ा parent chain चूज कर देना, एदे चोई तुसी parent chain चूज करोंगे. जेड़ा आवला R होएगा. एनू तुसी parent chain बना देना, एदे चो parent chain चूज कर लेनिया. तो जेड़ा smaller alkyl ओदेना ओ लगा देना, ते एज पूरे group नू आवले नू एक substituent मनना बास सिंप्ली, it is a substituent. It will be regarded as substituent upon the parent chain. उन्ता उन्हों example लेके तक होंगा, फिर ता नू क्लियर होगा. For example, simple molecules तो start करते हैं. CH3 O CH3. और एदेच किया, दोन्यों alkyl सेम हा, तो एक देनाल असी O रख ली. दूज्या, तो आ एदेनाल O चलेगी, यह बन गया मिथोक्सी. यह मिथ हा ना, एक कार्बन मतलब मिथ, यह बन गया मिथोक्सी. अभी एक कार्बन अए हैगा मिथेन. तो एदेनाम की बने हा? मिथोक्सी मिथेन. ठीक है, होले एक्जेम्पल्स. CH3, O, CH2, CH3. होन दो लगला गया लकाईला. आवला छोटाया. तो O नू एदेना क्लब करके इनू सब्स्टीटेट बनाता. और आ होगी साड़ी पेरंट चेन. तो कि वा डेवाले चो पेरंट चेन चूज करी रिया. तो आ हो गया नंबर वन, आ हो गया नंबर टू. चाहे वान टू नंबर ना वी दो ताम है, इट इस ओके. तो एदा नाम की बढ़े हैं, मिथोक्सी. ते दूज्जे दा इथेन. तो दिस इज मिथोक्सी इथेन. ठीक है? CH3, CH2, O, CH2, CH2, CH3. आ तेन कार्बन आ दो कार्बन. एदना लेनुआ एदा करता. तो आ हो गया साड़ा पेरेंट, पार्ट, पेरेंट चेन. दो कार्बन वाला, इट इस इथोक्सी. इथोक्सी प्रोपेन. आ तेन कार्बन. थोड़ी यहां जी हैं, complicated examples. CH3, CH, CH3, O, CH3. This is alkyl group with three carbons, this is with one carbon. तो आ साड़ा सब्स्टीट्वेंट हो गया. ठीक है जी? और आ वाला जड़ा alkyl है. अधे जो तुसी अनुपोल जो एक वरी. आ सिंपल सब्स्टीट्वेंट है हून. जिदा बाकी आपा पहला पढ़ किया है, naming, सारी सेम हो दी. एक सब्स्टीट्वेंट है. मालों के थे सिंपल है कि हैलोजन लगया. बाकी हिस्से जो parent chain कि दा चूज करनी है. आवारी parent chain होईगी. तुसी usually कित्थे confused होना? तुसी याद दो कार्बन वाली parent chain चूज करके एननों भी सब्स्टीट्वेंट माल लेना. इट विल भी रॉंग. आएक का सब्स्टीट्वेंट है. एदे उपर chain के ने खतम करनी है के ने क्या होँआ? सब्स्टीट्वेंट parent chain दे किसे भी कार्बनते लग गया हो सकता. होने दी numbering करती 1, 2, 3. तो इट इस 2-methoxy-propane. प्रोपेन दी second कार्बनते मिथोक्सी लग गया. जदो आर नू ओनल क्लब करता ना, ओ आर एक simple सब्स्टीट्वेंट मनने आ जाएगा. इट विल भी simply regarded as a substituent. तो substituent जड़ा वा, उनू substituent दी तरह ट्रीट किता जाओगा, जदा बाकी जदा methyl नू ट्रीट कर दे हा, या halogen नू या nitro नू ट्रीट कर दे, उद नहीं आपा OR नू ट्रीट करांगे, कोई special treatment नहीं देनी है नू. ठीक है? नेक्स अडिकुल आ मॉलिक्यूला, इदे जदेखो, आवला अलकाइल ग्रूप is seeming to be quite large, 1, 2, 3, 4, 5, 6, एच सिरफ दो हुआ, तो आ इनू असी substituent दरह ट्रीट करांगे हो, इदर चलाएगा, बाकी बच्चे हिस्से चो, parent chain चूज करो, इत्थो शुरू हो जो, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, तो आ पेरंट चेन होजएगी, this will be the parent chain, ठीक है? हुण आ बार रह ग्या मिठाईल, एवी साड़ा सब्स्टीट्वेंट है, this is also सब्स्टीट्वेंट, हुण नम्बरिंग करिए, इदरो होगी, बिकाउज दोनों सब्स्टीट्वेंट एदरो नेड़े पेने हैं, लोएस सेट अफ लोकेन रूल, 1, 2, 3, 4, 5, जे तुसी एदरो कर दे, 1, 2, 3, 4, 5, फे 3, 4 दा सेट बनना से, जे एदरो कर रहे हैं, 2, 3 दा बन रहे हैं, बास तोने दी नेमिंग कर दो, आ है इथोक्सी, आ है मिथाइल, अल्फाबेटिकली पहला आओगा, 3 इथोक्सी, 2 मिथाइल, 1, 2, 3, 4, 5, पेंटेन, 3 इथोक्सी, 2 मिथाइल, पेंटेन, नमबर नो, अल्फाबेट तो हाइफन दी, 3 इथोक्सी, अल्फाबेट कर दे, ना कि कॉमा, तो उसी काल मिन्हों, जड़े पेज़े से के हो, अंसर्स लिखके, उन्हाबेच ए गलतियां, काफी होईयां होईयां सी, हाइफन दी बजाए कॉमा पाए होयां तुसे, एस चीज़ आते हाँ रखना, तो बेटा जड़ा इथर्जदा, आईउपीस ही नॉमन क्रेचर हुन्दा वा, उदे जबस इकको एही चीज, मेन जड़ी हो याद रखना लिया, के जड़ा एलकाईल छोटा वा, उदे नाल ओ लिख दो, ते बस उन्हों सिंपल सब्स्टिट्वेंट दे, वंगो ट्रीट करो, उन्हों कोई स्पैशल ट्रीट्मेंट दें दी लोड़ी है, जिदा आपा बाकी मिथाईल, इथाईल, कोई सब्स्टिट्वेंट आजएंदा ना, सब्स्टिट्वेंट सोगे, फिर नंबरिंग करना, फिर अर्फाबेटिकल ओडर चे सब्स्टिट्वेंट दा नाम लिखना, उस सारे रूल्स बाकी सेमा, बस इथर्ज दे बेच एक, दो आँ दे बेच एक आर नू ओ देनाल जोड़के, ओनों ओवार, ते ओवार एक सब्स्टिट्वेंट हुन दा, नथिंग मोर देन देट, ठीक है जी, ए चीज़ा, ते जे बेटा मैं एधे कॉमन नेमिंग दी गल करा, जिदा हुन आप किती है आई-उ-पेसी नेमिंग, if I talk about the common naming, the common naming देबेच किया, कोई parent chain ने चूप्स कर नी, कोई numbering नी, कोई prefix नी, कोई suffix नी, कुछ नी ऐधादा, तो common naming किया, simple common name कि दे लिख दीया, alkyl, alkyl ether, एकowi alkyl दादा नाम, दुझे अलकाइल दा नाम ते पिछे पाद दा इथर simply बस अलकाइल, अलकाइल, इथर और बस एदे चे देखना भी केड़े अलकाइल दा नाम पहला लिखना दो अलकाइल होलेगे न मालो एक इथाईल है कि मिथाईला alphabetically जड़ा पहला आन्दा उदे नाम पहला लिखोगा ठीक है alphabetically जड़ा इथाईल और मिथाईल जो इथाईल alphabetically पहला आन्दा तो इट विल बी रिटन एज इथाईल मिथाईल इथर जड़ा ज़े मैं एदी कल करा CH3O CH2CH3 इज मिथाउक्सी इथेन IUPAC नेम पर ज़े मैं common नेम लिखना A है methyl group तो इथाईल alphabetically पहला होगा इथाईल methyl ether ठीक है एदने ही साड़े को लह मालो CH3O CH2CH2CH3 इट इज वाट आ मिथाईला अब प्रोपाईला तो मिथाईल पहला आएगा मिथाईल प्रोपाईल इथर CH3O CH3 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 होण A है मिथाईल common naming देवेच होणेच parent chain वगरा था कुछ चूज करनी नहीं 1,2,3,4 इच चार कार बना तो एब्यूटाईला लेकिन एच चार कारबन एक चेंदे बिचता लगे नहीं होई इस इस नॉट N-ब्यूटाईल मैं तानो एलकाईल ग्रॉप्स थी जड़ी common naming का ओ भी वीडियो पे जी होई है ओ देख लिए हो अगर नहीं आदा दा दिस इस टर्ट ब्यूटाईल ग्रॉप दिस ग्रॉप इस टर्ट ब्यूटाईल क्योंकि जड़ी या कारबन हा ना जड़ी बॉंडिंग होई होई है ओक्सीजन देना एक टर्शरी है दिस इस टर्ट ब्यूटाईल लेकिन ब्यूटाईल मीन्स बी आप टर्ड दी टीरी देखनी, होता सिरफ ए दस्कंदे लेखा के ए ब्राँच देखा। तो ए बुताइला, ए मिथाइला, एदा नाम पहलना आएगा बुताइल, मिथाइल, इथर, बटे है केड़ा बुताइल, इट इस टर्ड बुताइल, इथर एक साधे कोल बेंजीन ठीक है एकनाल मिथाइल है तो हुन आता हो गया मिथाइल ग्रुप ते आ ग्रुप is not बेंजाइल ग्रुप क्योंकि बेंजीन जो दो as a ग्रुप असी बेंजीनों ट्रीट कर दे है उदा नाम फिनाइल होंदा आगे में बहुत वार्द से आ बेंजीन इस ट्रीट एज ग्रुप इज नेमेड एज फिनाइल तो ए फिनाइला ए जो दो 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 एलकाइल ग्रुप सेम होंदे है फिर दो दो नाम अलाग अलाग ने लिखना इट इस डाइफिनाइल इथर जे दोनो अलकाइल सेम एद नाइं जे दोनो अलकाइल आवी सेम होंदे हो it is di-methyl ether not methyl methyl ether ठीक है so this is about the common naming of ethers and this is about the IUPAC naming of ethers